हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं Amol kasar आपका first year BCom yes Udaan batch में स्वागत करता हूं। दोस्तों ये डेमो लेक्चर समझिए या फिर आपको इससे ये समझ में आ जाएगा कि कैसे हम पढ़ने वाले हैं ऑनलाइन और बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग तरीके से हम पढ़ेंगे। बहुत सारे कुछ इनोवेटिव तरीके से मैं आपको पढ़ाऊंगा, जैसे कि अब आपके सामने न्यूज का कि व्यू दिख रहा है, न्यूज स्टूडियो का, कि इंपॉर्टेंट कंसेप्ट पीछे अलर्ट आ रहा है। जब मैं कोई इंपॉर्टेंट कंसेप्ट पर होगा जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है तो ये बैकग्राउंड आपके सामने आ जाएगा, राइट। और यही नहीं दोस्तों, बहुत अच्छे अच्छी चीजों से रिलेटेड मैंने चीजों को कि प्लान किया हुआ इस बैच को, तो आप ऑनलाइन लाइव देखो, प्री रिकॉर्डेड देखो, आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। चीजें बहुत ही अच्छी तरीके से सिस्टमैटिकली मैंने प्लान किया हुआ है। दोस्तों उड़ान बैच 18 तारीख से शुरू हो रही है। आप प्री रिकॉर्डेड लेक्चर अपने ऐप में भी देख सकते हो, नहीं तो आपने अभी तक वीडियो नहीं देखा होगा पिछला वाला उड़ान बैच के अनाउंसमेंट का, आप वो देखिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दी होगी फॉर्म का, वो फिल कीजिए और पहले 100 ही बच्चों को एडमिशन मिलने वाला है, तो प्लीज जल्दी कीजिएगा। चलो डेमो लेक्चर की तरह आप देख रहे हो तो देखिए, घर पे बैठ के पढ़िए। और पढ़ाई होती है सर ऑनलाइन में, सर अकाउंट जैसा सब्जेक्ट तो ऑफलाइन ही करना चाहिए, इस मिसकंसेप्शन का निकाल दीजिए। जिनको ऑफलाइन करना है आपका स्वागत है AKCA में। ऑफलाइन कॉलेज रोड पे BYK college के पास, KTHM या वेन्नई कॉलेज से हार्डली 5 मिनट के डिस्टेंस पे हमारा क्लास है, राइट। आप आ सकते हो, ऑफलाइन भी आपका स्वागत है, लेकिन ऑनलाइन में जब हो रहा है तो आप वो भी बेनिफिट उठाइए। सर सेकेंड चैप्टर मैं आज आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं। चैप्टर का नाम है दोस्तों piecemeal distribution of cash. सबको दिख रहा है स्क्रीन पे? यस और नो? क्लैरिटी क्लियर है? समझ में आ रहा है? आवाज प्रॉपर है? कहीं इधर उधर से कोई आवाज नहीं आ रहा है? मतलब नो बैकग्राउंड नॉइसेस नहीं हो रहा है ना? नहीं सर, कंसंट्रेशन पूरा रहेगा, फुल फोकस कीजिए दोस्तों, हर एक चीज समझेगी आपको। सर टोटल मैंने आपको कह दिया था 4 चैप्टर है, जिसमें से सेकंड और थर्ड चैप्टर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसके प्रैक्टिस करनी मस्ट है और मैं आपसे करवा लूंगा। लेकिन सर क्या पढ़ना है हमें पीसमील डिस्ट्रीब्यूशन में या होता क्या है, जरा वो देख लेते हैं। दोस्तों ये जो पहला पॉइंट है आज मैं उतना ही पढ़ा होगा ताकि आपको ना आइडिया आ जाए कि कैसे ये चीज चलेगी। दो टर्म आपको आने वाला है। सबसे पहले तो देखो, हम लोग इस चैप्टर में जो कर रहे हैं वो पार्टनरशिप से रिलेटेड है, और पार्टनरशिप को इंडिया में कौन सा एक्ट गवर्न करता है, चलाता है? तो सर इंडिया में पार्टनरशिप को पार्टनरशिप एक्ट द्वारा डील किया जाता है, जो भी उसके प्रोविजंस है, मतलब क्या सही है क्या गलत है एंड सो ऑन। पहली बात, इस पर्टिकुलर चैप्टर में दो बातें आएगी, या ये दो वर्ड्स का मतलब आपको समझना चाहिए। एक डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप और दूसरा डिसोल्यूशन ऑफ फर्म। क्या आपको पता है इसका मतलब क्या होता है? एनीवन? डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप और डिसोल्यूशन ऑफ फर्म। आप बोलोगे सर ये वाला चैप्टर वो वाला है क्या जो पार्टनरशिप में एडमिशन रिटायरमेंट डेथ बहुत जान पे जाती थी सर, वापस वही आने वाला है b.com में? डरो मत दोस्तों, समझ लो। जो हमने एडमिशन रिटायरमेंट डेथ पढ़ा था ना, ये थियरी में लिखा हुआ है, मैं आपको सिर्फ चार्ट फॉर्म में बता रहा हूँ। यही चीज यहाँ पे लिखी हुई है आपके ही टेक्स्ट बुक में। इसका पीडीएफ चाहिए टेलीग्राम पे मैं डाल दूंगा, ध्यान से देखिए।
Everyone please pay attention. Yes yes yes, यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, सबका ध्यान यहाँ पे होना चाहिए। दो दो वर्ड है बहुत ज्यादा मैटर करेंगे दोस्तों। See, dissolution of partnership and dissolution of firm, काय फरक आहे या दोघांमध्ये? सर, जब कोई भी पार्टनर एडमिट होता है या कोई एक पार्टनर रिटायर हो जाता है, किसी पार्टनर का डेथ हो जाता है, लेकिन मेरा पार्टनरशिप फर्म बंद नहीं होता, पार्टनरशिप फर्म कंटिन्यू रहता है सर। जैसे कि एक डेमो में बताऊं, सपोज ये तीन पार्टनर है, ठीक है दोस्तों, ये तीन पार्टनर है और इनमें और एक नया पार्टनर आ गया चौथा, तो क्या कहा जाएगा इसे? एडमिशन का केस है। और क्या फर्म बंद हुई क्या नहीं? तो फर्म तो चालू ही है, लेकिन पार्टनरशिप में आपको पता रहेगा पीएसआर रेशो वगैरह बदल गया रहेगा, तो इसे हम क्या कहेंगे? रिकंस्टिट्यूशन या डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप। पुराना पार्टनरशिप फर्म तीन लोगों का खत्म हुआ और चार लोगों का नया पार्टनरशिप फर्म, मतलब पार्टनरशिप का एग्रीमेंट बना, तो इसे रिकंस्टिट्यूशन ऑफ पार्टनरशिप कहते हैं। सेम केस रिटायरमेंट की एक बंदा अब रिटायर हो गया, चार थे अब तीन ही रहे, या एक बंदे की डेथ हो गई, तो एडमिशन, रिटायरमेंट, डेथ, इन तीनों केसेस में पार्टनरशिप फर्म बंद नहीं होती। इसे या तो मैं डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप कहूंगा, नहीं तो और एक शब्द है रिकंस्टिट्यूशन ऑफ पार्टनरशिप कहा जाएगा। मग सर डिसोल्यूशन ऑफ फर्म म्हणजे काय? इधर भी शब्द है डिसोल्यूशन, इधर भी शब्द है डिसोल्यूशन, लेकिन ये डिसोल्यूशन क्या है? पार्टनरशिप का, जहां पे पार्टनरशिप फर्म बंद नहीं होती। और डिसोल्यूशन ऑफ फर्म मतलब क्या सर? अब ये पार्टनर जितने भी थे वो सबके सब लोगों ने डिसाइड किया, पार्टनर्स ने डिसाइड किया कि अब हम ये फर्म कंटिन्यू नहीं करेंगे। तो ध्यान से सुनना, जब डिसकंटिन्यूएशन ऑफ बिजनेस होगा, एवरीवन प्लीज पे अटेंशन, मैंने क्या कहा? जब डिसकंटिन्यूएशन ऑफ बिजनेस होगा, क्या होगा बेटा? डिसकंटिन्यू मतलब फर्म नहीं चलानी हमको, बंद कर देनी है, तो उस वक्त जो चीज होगी उसे क्या कहा जाएगा? Dissolution of firm. क्या कहा जाएगा बोलो एवरीबॉडी, अपने मुंह से बोलो, डिसोल्यूशन ऑफ फर्म। आणि सर तेव्हा हा जो चैप्टर आपण वाचतो आहे, कौन सा sir? Piecemeal distribution of cash, ये वाला जो चैप्टर है, ये वाले जो कंसेप्ट है, ये किधर काम में आते हैं हमें? जब हमारा फर्म डिसॉल्व हो जाता है। इतना परफेक्ट समझा, देखो डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप में ये नहीं आएगा, ये तो हमने 12th में पढ़ा ना, एडमिशन, रिटायरमेंट, डेथ, खत्म। डिसोल्यूशन ऑफ फर्म, फर्म बंद हो गई, अब क्या करना पड़ेगा? ये फर्म का बैलेंस शीट दिया जाता है आपको इस पर्टिकुलर चैप्टर में, क्वेश्चन के तौर पे बैलेंस शीट होता है, जहां पे एक तरफ लाइबिलिटी रहेगा, एक तरफ असेट रहेगा। अब फर्म तो बंद हो गई, अब फर्म अगर बंद हो गई सर तो क्या करना पड़ेगा मुझे? मेरे सारे असेट्स को, मतलब पार्टनर्स को, उनके सारे असेट्स को, जैसे लैंड एंड बिल्डिंग हो गया, ठीक है, डेटर्स से पैसे मांगने थे तो डेटर्स से पैसे मांग लेंगे, ठीक है, फर्नीचर सोल्ड कर दे, जो भी है फर्नीचर वगैरह, तो अब ये सब हम बेच देंगे और जितना पैसा आएगा वो पैसा हम डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। मतलब अगर हमारे क्रेडिटर को पैसा देना है तो असेट्स बेचा, पैसा है तो क्रेडिटर के पैसे दे दिए। हमने बैंक से लोन लिया था तो पैसा आया तो हमने बैंक का लोन चुका दिया, है ना। हमको अभी जो पार्टनर्स थे जिन्होंने पैसा दिया था तो वो खुद में भी अपना अपना पैसा बांट लेंगे करके। तो अब ये कैसे बांटना है ये सीखना है पीसमील डिस्ट्रीब्यूशन है। बहुत ही सिंपल सी बात है। चैप्टर का है तो सर पीसमील डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, तो वो है कि जब फर्म डिसॉल्व हो जाता है तो पार्टनर को अपने असेट को बेचना है, जिसको रियलाइजेशन कहेंगे। मैं समझाऊंगा आपको, पढ़ूंगा, पढ़ा के दूंगा अब ये सारी चीजें। रियलाइजेशन, रियलाइज करेंगे असेट को और जो पैसा आएगा वो पेड ऑफ करेंगे लाइबिलिटी को। पर लाइबिलिटी पेड करताना एक सीक्वेंस है और वही तो समझना है सर, उसी के तो मार्क्स है। चैप्टर बहुत हल्का फुल्का है, कोई दिक्कत नहीं है सर। जरा ये अभी पढ़ा दो तो हमें क्या है, हर एक चीज पढ़ना जरूरी, क्योंकि कॉलेज में जब आप जाओगे, जब पेपर होगा, चलो सर b.com के एंगल से नहीं ना, हम इस तरीके से पढ़ेंगे कि हमें फ्यूचर में सर जॉब मिलना चाहिए या फिर हम अपना नॉलेज यूज कर पाए। बहुत इंपॉर्टेंट बात बोल रहा हूं मैं। कल जाके पूछा पीसमील डिस्ट्रीब्यूशन के क्या एफआई, बोले हाँ। रट लिया क्या? हाँ। लेकिन बोले अब यूज कहाँ पे होता है, डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप और डिसोल्यूशन ऑफ फर्म में फर्क बताओ। बच्चे बोले वो नहीं पता। अब आपको पता है कि जब पार्टनर का बिजनेस कंटिन्यू रहेगा, एडमिशन, रिटायरमेंट, डेथ कुछ भी हो, लेकिन बिजनेस चल रहा है, that is dissolution of partnership. लेकिन फर्म ही डिसकंटिन्यू हो गया तो बोलेंगे डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म। क्या? डिसोल्यूशन ऑफ फर्म करके, पार्टनरशिप फर्म। चलो यही चीज अब थियरी में बताता हूं तो देखो कितना सिंपल अंडरस्टैंडिंग हो जाएगा। अगर थियरी में आप बोर नहीं हो रहे दोस्तों तो प्रैक्टिकल में तो और मजा आने वाला है। लेकिन चलो देख लेते हैं, पहले लेक्चर में चीजों को समझते हैं। The term dissolution stand for discontinuation. ठीक है सर, डिसोल्यूशन चा अर्थ असतो की आता पुढे काही काम होणार नाही, discontinuation. Under the Partnership Act 1932 the dissolution may either partnership और फर्म। देखो मैंने समझा दिया कि डिसोल्यूशन दोनों चीजों का हो सकता है, तो डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप होगा, नहीं तो डिसोल्यूशन ऑफ फर्म होगा। The dissolution of partnership amongst all the partner of firm is called dissolution of firm करके। It should be noted that there is a difference between dissolution of partnership and dissolution of firm. आता तेच गोष्ट त्यांनी घुमवून फिरवून सांगितली आहे की there is a difference, फर्क होता है डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप और डिसोल्यूशन ऑफ फर्म में बहुत फर्क है। क्या फर्क है ये तुमको टीचर पूछेंगी तो बताते आना चाहिए। क्या देखो, dissolution of firm means complete breakdown of relation of partnership amongst the all partner. It is complete discontinuation of relationship amongst all the partner of the firm. However, if the breakdown is relating to few partner and not all the partner, मतलब ठीक है, मतलब सर क्या कहना क्या चाहते हैं सर, तीन पार्टनर थे, तीनों के तीनों कंप्लीट ब्रेकडाउन, बोले अब ये बिजनेस चलाने का नहीं, खत्म। तो इसको क्या बोलेंगे मैं, डिसोल्यूशन ऑफ फर्म, क्योंकि बिजनेस ही नहीं चल रहा है। लेकिन सर चार थे, चार में से एक चला गया, एक मर गया या कोई नया एक बंदा आ गया, तो पुराना एग्रीमेंट तो डिसकंटिन्यू होगा लेकिन फर्म तो चल रहा है, तो इसके डिसोल्यूशन ऑफ क्या कहा जाएगा, पार्टनरशिप के बिजनेस चल रहा है करके। मैं नीट वाचा सर क्या बोला है यहाँ पे, ठीक है ध्यान से देखो। It involves the changes in relationship amongst the partner, किसमें, डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप में।
Admission, retirement, death of partner, amalgamation, ये सारे केसेस है जिसकी वजह से हम क्या कहते हैं कि डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप हुआ है भाई, लेकिन पार्टनरशिप फर्म तो चल रहा है, इसीलिए हम लोग इसे सिर्फ डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप ही कहेंगे, डिसोल्यूशन ऑफ फर्म नहीं कहेंगे। ओके ठीक है सर। लेकिन अब दूसरा पॉइंट देखते हैं। When partnership business comes to an end, end म्हणजे काय, संपलं। जब बिजनेस बंद हो जाएगा, the partnership firm is required to dissolve. ठीक है, the assets are realised, word देख लो, रियलाइज म्हणजे काय, असेट आम्ही विकून टाकू, असेट्स क्या कर देंगे, रियलाइज कर देंगे। And liabilities are paid off, asset विकू आणि जे पैसे आले त्याच्याने लायबिलिटी पे करून टाकू। Since assets are realized in pieces, टुकड़ों टुकड़ों में, क्योंकि एक, चलो सर ये तो दिमाग में आया रहेगा ना सर, इस चैप्टर को ये क्यों बोला, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ कैश समझता हमको, डिस्ट्रीब्यूशन म्हणजे वाटून देणं, कॅश म्हणजे माहितीच आहे की कॅशला वाटून देणं, that is distribution. Piecemeal म्हणजे काय कि सर आपके बैलेंस शीट के सारे असेट एक साथ नहीं बिकेंगे। सर बहुत इंपॉर्टेंट बात बोल रहा हूं, यहाँ पे ध्यान दो। What do mean by piecemeal? हमारे असेट्स एक साथ नहीं बिकने वाले सर, वो टुकड़ों टुकड़ों में जाएंगे। पहले लैंड एंड बिल्डिंग गया, पैसा आया, फिर डेटर से पैसा आया, फिर फर्नीचर बेचा, पैसा आया, तो टुकड़ों टुकड़ों में पैसा आएंगे और टुकड़े टुकड़े में हम लोग देंगे, मतलब थोड़े थोड़े करके, तो क्या मतलब ना डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे धीरे धीरे करके, तो इसे कहा जाता है पीसेस में देना। ठीक है, तो आप पीसेस में उसे दोगे करके। Since assets are realised in pieces, the liabilities as well as partners capital का जो बैलेंस है also paid in pieces, म्हणजे तुकड्या तुकड्यात आम्ही देऊन टाकू। This method of distribution are called piecemeal distribution of cash, आणि यालाच म्हणता आपण काय, piecemeal distribution of cash. क्या आपको पहला पॉइंट समझा क्या बेटा, piecemeal distribution का म्हणतो आपण? अच्छा, मुझे अब कुछ सवालों के जवाब दो। डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप और डिसोल्यूशन ऑफ फर्म, फर्क समझा? Yes sir. Dissolution of partnership मतलब क्या सर? पार्टनर कुछ आएंगे कुछ जाएंगे, लेकिन बिजनेस कंटिन्यू रहेगा, सबके सब पार्टनर नहीं मर गए या फिर उन्होंने एग्रीमेंट कैंसिल नहीं किया। डिसोल्यूशन ऑफ फर्म क्या, अब सारे के सारे पार्टनर बोल रहे हैं कि फर्म भी नहीं चलाना अभी, सबके बीच में डिसएग्रीमेंट हो गया, तो उस केस में क्या करना पड़ेगा, हमें असेट्स को बेचना पड़ेगा और लायबिलिटी को पेड ऑफ करना पड़ेगा। लेकिन असेट कैसे जाएंगे, पीसेस में, और लायबिलिटी कैसे पेड होगी, पीसेस में, तो इसलिए उसको क्या बोलते हैं, piecemeal distribution of cash. क्या पहला लेक्चर समझा तुमको? आगे के लेक्चर में हम लोग देखेंगे प्रोसेस कि कैसे लायबिलिटीज क्या होती है, क्या सीक्वेंस होता है, इंटरनल लायबिलिटी म्हणजे काय, कैपिटल म्हणजे काय, एक्सटर्नल लायबिलिटी म्हणजे काय, और ये समझना बहुत जरूरी है। अगर आपको थियरी समझा दोस्तों तो प्रैक्टिकल तो मैंने ऑफलाइन में शुरू भी कर दिया है ना। आप देखोगे तो प्रैक्टिकल में तो सर मैं बिना ये बताए भी आपको प्रैक्टिकल चीजें बता सकता हूं और वो आएगी भी आपको। दो सम करोगे तो तीसरा अपने आप सॉल्व करने लगोगे। लेकिन अगर आगे भविष्य में पूछ लिया तुमको, अरे बताओ फर्क क्या है क्या डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप और डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म क्या फर्क है? बोले वो नहीं मालूम सर। तो कैसे चलेगा दोस्तों? ये पहला सेशन था जो बहुत ही कंसेप्चुअल था, बहुत ही ज्यादा मतलब मैं सम बताऊंगा आगे, सारे 2-3 लेक्चर आएंगे, लेकिन उसके बाद आप प्लीज पहले 100 में आ जाओ और जो बैच चल रहा है उसका फायदा उठा लो। यही पे मैं रुकता हूँ। Thank you so much, bye bye, take care और जल्द से जल्द रजिस्ट्रेशन कर लो। जय हिंद, जय भारत।